हेलो एवरिवन आज के इस वीडियो में हम यह जानेंगे कि अगर एक सूट या पील पेंडिंग नहीं है तो टेंपरेरी इंजंक्शन ग्रांट किया जा सकता है कि नहीं जैसा कि आप जानते होंगे या आपने वेरियस जज्जमेंट्स को पढ़ा भी होगा बुक्स भी पढ़ी होंगी कि टेंपरेरी इंजंक्शन कि और उसी समय ग्रांट किया जाता है जब कोई सूट या अपील पेंडिंग है suit या appeal pending है appeal क्यों? क्योंकि appeal is nothing but continuation of suit तो अगर कोई suit या appeal pending नहीं होगा तो क्या order 39 के तहट temporary injunction दिया जा सकता है या क्या temporary injunction किसी भी provision के इंडर दिया जा सकता है तो अब ये situation कैसे rise हो सकती है कि suit pending भी नहीं है और defendant को या plaintiff को ये जरूरत आ रही है ये जरूरत बन रही है कि उसे injunction चाहिए दूसरे party के against तो ऐसी situation कभी भी बन सकती है एक example यहाँ पर मैंने note किया है note down किया है उसे आप देख सकते है for example A ने title suit file किया है A ने title suit file किया हुआ है किसके against? B के against B क्या हुआ यहाँ पर defendant A क्या हुआ plaintiff अब अब B ने B के appearance उस case में हुई ही नहीं अब तक उस suit में B appear ही नहीं आप तक तो जाहिर सी बात है अगर कोई party नहीं आता है अगर defendant नहीं आता है तो suit के सुनवाई कैसी होती है X party सुनवाई होती है इसी को follow करते हुए X party degree past कर दिया गया था A के favor में B यहाँ यह court में आके एक application लगाता है कि X party degree को set aside किया जाए क्यों किया जाए set aside क्योंकि उसको समन सी नहीं मिला था और उसके साथ साथ वो क्या लगाता है application उसके साथ साथ वो application क्या लगाता है कि temporary injunction की relief मांगता है वो क्या मांगता है उस relief में कि A को जिसके favor में जो decree holder है A उसके favor में जिसके favor में decree pass हुई है उसको रोका जाए क्यों रोका जाए कि जो जिस suit को लेके जिस भी suit property को लेके dispute था उस property को किसी और को ना बेचा जाए क्योंकि अगर किसी और को बेचा गया तो बहुत सारी दिक्कते होंगी multifarious litigation सुरू हो जाएंगे litigation की संख्या बढ़ जाएगी तो S case में वो temporary injunction भी फाइल करता है यहाँ पे A क्या बोलता है कि सुनो भाई साहब भी अब तुम temporary injunction का application फाइल नहीं कर सकते हो क्योंकि X party decree pass हो चुकी है और चुकि decree pass हो चुकी है इसका मतलब suit pending नहीं है suit is not pending suit कब pending होता है जब plant present ही आजाता है after the presentation of the plant until the decree is passed तो यहाँ decree pass हो गई है तो यहाँ suit is not pending pendency तो है नहीं यहाँ पे तो इस case में A बोलता है कि देखिए B भाई साब अब तो आप temporary injunction का सहारा नहीं ले सकते है B बोलता है ऐसे कैसे मेरे साथ injustice हो रहा है मुझे समझ नहीं मिले थे मुझे पता ही नहीं चला था कि आपने मेरे खिलाफ title suit फाइल किया हुए है पर साथ ने एक party degree अपने favor में ले लिया है उस case में अगर आप property को किसी और को बेज देंगे तो फिर तो मुझे कटना ही होगी तो आपको बेजने से रोका जाए वो चीज इसके लिए वो सहारा लेता है section 151 का इसके लिए वो सहारा लेता है section 151 का कि court कहीं भी ये court CPC कहीं भी court को उसके inherent power को exercise करने से नहीं रोकती है तो जहां ends of justice की जरूरत है जहां भी ends of justice की जरूरत है वहाँ पे इसका सहारा लिया जा सकता है वहाँ पे temporary injunctions का सहारा लिया जा सकता है अब मैं यह बात कैसे बोल रहा हूँ यह बात मैं four judges bench of honorable supreme court के judgment पर रिलाई कर रहा हूँ जहां manohar lal versus state hira lal it is one of the landmark decision on temporary injunctions जहां बोला गया था कि order 39 order 39 is not exhaustive temporary injunctions देने के लिए कई situation arise दो सकती है जो order 39 में जरूरी नहीं है कि deal क्या गया हो तो order 39 is not exhaustive and the court has inherent power under section 151 CPC to grant temporary injunctions और इसी तरह का similar issue इसी तरह का similar issue honorable Guhati high court के पास आया था Shri Yogesh Saab versus Dharmeshwari Devi में 2005 का judgment है जिसमें साफ साफी इन शब्दों में बुला गया था कि जहां section जहां order 39 के provision supply नहीं होते है मतलब for example जहां suit pending नहीं है या appeal pending नहीं है तो उस case में section 151 का सहारा लेके temporary injunctions का order पास किया जा सकता है तो जो question मैंने सुर्वे पोज किया था कि क्या temporary injunctions पास किया जा सकता है जब suit या appeal pending नहीं है तो उसका answer है yes किया जा सकता है under section 151 किया गजब किया पुट है